नमस्कार फ्रेंड्स, जय हिंद। मेरा नाम है प्रितेश जोशी और राजस्थान की इतिहास, कला और संस्कृति यानी राजस्थान की हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर के बड़े इंटरेस्टिंग सेशन में आप सभी का स्वागत है। तो आज जिस टॉपिक पर हम चर्चा करने वाले हैं वो है Marwad ka Rathore Vansh. भाई भाग फर्स्ट के अंदर, भाई ये भाग दो है, भाग फर्स्ट के अंदर हमने देखा था कि किस तरीके से मारवाड़ के राठौड़ वंश की उत्पत्ति हुई। तो उत्पत्ति को लेकर कुछ लोग कहते हैं कि सूर्यवंशी हैं, कुछ लोग कहते हैं कि भाई ये कन्नौज की शाखा के राजपूत हैं, और कई जगह हमें देखने को मिलता है कि इनकी ओरिजिन राष्ट्रकूट से हुई है, जो दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंशों में से एक था। फिर हमने इंपॉर्टेंट राजा देखे, हमने देखा था राव सीहा जो कि उनके संस्थापक थे, फिर राव चूंडा जो कि उनके वास्तविक संस्थापक थे, किस तरीके से राजधानी बनाते हैं, क्या सारी की सारी चीज़ें थी वो अपन ने बात करी थी। राव जोधा के बारे में बात की थी जिन्होंने जोधपुर बसाया, मेहरानगढ़ दुर्ग बनाया, और आखिरी के आखिरी हमारी कहानी खत्म हुई थी राव गांगा पे। तो सबसे पहले भाग दो में आगे बढ़ने से पहले अपन राव गांगा से इस कहानी को कनेक्ट करते हुए चलते हैं। राव गांगा ने क्या किया? राव गांगा हम देखते हैं कि उनसे रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं। 1527 में खानवा का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था, याद करके बताओ कि भाई 1527 का जो खानवा का युद्ध था वो बाबर और महाराणा सांगा के बीच में हुआ था। ये तो सारी चीजें क्लियर है। बाबर और महाराणा सांगा यानी सांगा की तरफ से जोधपुर के एक रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे राव गांगा उस समय पर राजा थे, और वो किसको भेजते हैं? अपने बेटे मालदेव को जो है वो उस युद्ध के अंदर भेजते हैं। तो भाग दो में जो पहले राजा की जिस बात करने वाले हैं वो है हमारे राव मालदेव। तो गांगा से मालदेव को कनेक्ट कर दिया। अब अपन बात कर लेते हैं भैया मारवाड़ के पहले पितृहंता की, या हम बात करें मारवाड़ के ऐसे राजा की जिसने मारवाड़ की सीमाओं का सबसे अधिकतम विस्तार किया। हम बात करने वाले हैं हसमत वाले राजा की। तो बात कर लेते हैं भैया राव मालदेव की। तो सबसे पहले इनका राज्यकाल देख लेते हैं कि मालदेव का राज्यकाल कब से कब, तो 1531 से लेकर 1562 तक। पहली चीज ये कि मारवाड़ के पितृहंता राजा है, मारवाड़ के पितृहंता राजा है। हम देखते हैं कि किस तरीके से इनका राज्याभिषेक होता है 1532 के अंदर, कहां पर? सोजत पाली में। अब राव मालदेव की जब अपन बात करते हैं ना, तो राव मालदेव किस तरीके से अलग-अलग जगहों पर यह हमें देखने को मिलता है कि कई सारी उपाधियां इन राव मालदेव से रिलेटेड है। अगर हम बात करें फारसी इतिहासकारों की, तो फारसी इतिहासकार इनको हसमत वाला राजा कहते हैं। अगर हम बात करें बंदायूनी की, तो बंदायूनी इनको कहते हैं भारत का पुरुषार्थी राजकुमार, और इन्हें हिंदू राजा की उपाधि तो दी गई है। तो एक एक उपाधि देख लेते हैं, टाइटल्स। फारसी इतिहासकार इनको कहते हैं हसमत वाला राजा। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, बोर्ड कई बार पूछ चुका है और और बार भी पूछेगा कि किसे हशमत वाला राजा कहा जाता है, तो आंसर क्या होगा? राव राव मालदेव को। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज देखनी है कि भाई इनको ये जो हसमत वाला राजा है किसने कहा है, तो फारसी इतिहासकारों ने कहा है। बंदायूनी क्या कहते हैं? बंदायूनी कहते हैं भारत का पुरुषार्थी राजकुमार। भारत का पुरुषार्थी राजकुमार किसको कहा है? तो भैया अपने राव मालदेव को कहा है। और साथ साथ में हिंदू को यों का सहयोग देने की वजह से इनको हिंदू बादशाह भी कहा जाता है। तो इनको हिंदू बादशाह भी कहा जाता है हिंदुओं का सहयोगी होने के कारण।
राव मालदेव ने मारवाड़ के विस्तार को अधिकतम सीमा तक पहुंचा दिया और इसके लिए इन्होंने बावन युद्ध लड़े। तो एक फैक्ट ये याद रख लो कि कुल इन्होंने बावन युद्ध लड़े, साथ साथ में मारवाड़ राज्य का सर्वाधिक विस्तार किसी के राज्यकाल के दौरान देखा जा सकता है तो भैया वो राव मालदेव के दौरान हमें देखा जा सकता है। ये तो सारे के सारे बेसिक से फैक्ट्स अपने राव मालदेव से रिलेटेड। अब अपन चलते हैं और बात करते हैं पंद्रह सौ इकतालीस। पंद्रह सौ इकतालीस बयालीस में हमें ये देखने को मिलता है कि मारवाड़ के राव मालदेव किस तरीके से बीकानेर के जैतसी और साथ साथ में मेड़ता के राजाओं के ऊपर आक्रमण कर देते हैं, जिससे भाई विस्तार हो सके। ये दोनों राजा जो हैं जाते हैं शेरशाह सूरी के पास और फिर हमें एक भयानक युद्ध देखने को मिलता है और उस युद्ध का नाम है गिरी सुमेल का युद्ध, जिसमें लड़ाई होती है किन के बीच, युद्ध होता है राव मालदेव के और साथ साथ में शेरशाह सूरी के बीच में। तो इसी कहानी को आगे कंटिन्यू करते हुए चलते हैं पंद्रह सौ इकतालीस में। पहोबा का युद्ध या शहोबा का युद्ध होता है फलौदी जोधपुर में पंद्रह सौ इकतालीस बयालीस के अंदर। किनके बीच में? मालदेव और राव जैतसी के बीच में। अब जैतसी को जब मालदेव हरा देते हैं तो जैतसी कहाँ जाता है? शेरशाह सूरी के पास जाता है और शेरशाह सूरी के पास जाके मदद मांगता है। शेरशाह सूरी उसकी मदद तो करते ही हैं और वो आक्रमण कर देते हैं राव मालदेव के ऊपर और उस युद्ध को हम कहते हैं गिरी सुमेल का युद्ध। एग्जाम में मैक्सिमम टाइम पूछे जाने वाला अगर कोई युद्ध है तो वो है भैया गिरी सुमेल का युद्ध। इसी फैक्ट को देख लेते हैं। जैतारण या फिर गिरी सुमेल का युद्ध जो है वो लड़ा जाता है कब? तो 5 जनवरी पंद्रह सौ चौवालीस के बीच। किस किस के बीच में? मालदेव और साथ साथ में शेरशाह सूरी के बीच में। ये युद्ध जो है वो मालदेव जीतने भी वाले थे, लेकिन हम देखते हैं शेरशाह की धूर्तता के कारण जो मालदेव के कमांडर्स थे जैता और कुंपा, उनके और मालदेव के बीच में जो है वो डिस्टेंसेस हो जाते हैं, जिस वजह से मालदेव नाराज होकर बीच युद्ध में छोड़कर चले जाते हैं और ये युद्ध जो मालदेव जीतने वाले थे वो जीतते जीतते हार जाते हैं। तो इसको भी अपने को फैक्ट के तौर पे याद रखना है कि जैता कुंपा जो मालदेव के इंपॉर्टेंट कमांडर्स थे उनकी यहाँ पर जो है वो मृत्यु हो जाती है। रावल रतन सिंह, मेवाड़ के महाराणा रतन सिंह की जब अपन बात कर रहे थे तो अपन ने गोरा बादल का नाम सुना था। दूसरी अपने को बात याद रखनी है, इसी तरीके के कई सारे स्वामी भक्त हमें देखने को मिलते हैं। तो अगर मालदेव के कंटेक्स्ट में आए कि जैता और कुंपा कौन सी युद्ध से रिलेटेड थे, तो गिरी सुमेल के युद्ध से रिलेटेड थे। कौन से राजा से रिलेटेड थे, तो राव मालदेव से वो रिलेटेड थे। क्लियर हो गई बात? तो भाई शेरशाह की दूरता के कारण जैता और कुंपा और मालदेव के बीच में डिस्टेंसेज आ जाते हैं और मालदेव जो है वो बीच युद्ध में चले जाते हैं। ये युद्ध मालदेव जीतने ही वाले थे, इसका एविडेंस हमें यह भी देखने को मिलता है कि कैसे जीतने वाले थे। इसी वजह से शेरशाह सूरी ने इस युद्ध के लिए एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात कही है कि भाई एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं पूरे हिंदुस्तान की बादशाहत खो बैठता। एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं पूरे हिंदुस्तान की बादशाहत जो है वो खो बैठता। तो हम ये देख सकते हैं कि ये युद्ध कितना इंपॉर्टेंट रहा होगा। किसने कहा है? तो शेरशाह सूरी ने कहा। जीतने के बाद सूरी मस्जिद का निर्माण कराते हैं, कहां पर? जोधपुर दुर्ग में। और हम देखते हैं कि मालदेव कहां चले जाते हैं, वो सिवाना दुर्ग के अंदर जो है वो शरण ले लेते हैं।
इसी वजह से सिवाना दुर्ग को मारवाड़ के राठौड़ों की शरण स्थली भी कहा जाता है। क्वेश्चन डायरेक्ट क्या बनेगा कि भाई सिवाना के दुर्ग, हम बात करें ऐसा कौन सा दुर्ग है जिसे मारवाड़ के राठौड़ों की शरण स्थली भी कहा जाता है, तो भैया वो अपना कौन सा, सिवाना का दुर्ग। कहां पर स्थित है? तो भैया बाड़मेर के अंदर जो है वो स्थित है, मारवाड़ के राठौड़ों की शरण स्थली। गिरी सुमेल का नाम याद रख लेना, पंद्रह सौ चौवालीस। देखो युद्ध के ऊपर जो है ना क्वेश्चन तीन तरीके से आएंगे। पहला तो भाई युद्ध कब हुआ, दूसरा कि युद्ध कहाँ हुआ, और तीसरा कि युद्ध के परिणाम क्या रहे या उसके अंदर रिलेटेड कौन व्यक्ति थे। इसी के ऊपर क्वेश्चन आएंगे। और युद्ध के ऊपर बोर्ड सबसे टाइम ज्यादा क्वेश्चन पूछता है उनके क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर से। चार युद्ध दे देगा और बोलेगा इनके क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर को जो है वो आप जमा दो। तो इस वजह से अपने को युद्ध की चीजें याद करते हुए चलने। और अपन बात कर लेते हैं राव मालदेव से रिलेटेड क्या और क्या क्या चीजें की। तो हम बात अगर कहें कि पश्चिमी राजस्थान के अधिकांश किलों का निर्माण राव मालदेव के राज्यकाल के दौरान हुआ। अगर हम बात करें कि सबसे ज्यादा किले किसने बनाए, तो राणा कुंभा ने बनाए थे, याद कर लेना अपने। हाँ, अगर हम बात कर रहे हैं पश्चिमी राजस्थान की तो अपने को याद करना है सोजत का किला पाली में जो स्थित है, पोखरण का किला जैसलमेर में जो स्थित है, सारण का किला पाली में स्थित है, और मालकोट का किला जिसे मेड़ता का दुर्ग भी कहा जाता है वो स्थित है आपके नागौर के अंदर। और इन सभी दुर्गों का जो है वो विस्तार करवाया या बनाया किसने, तो राव मालदेव ने। भाई दुर्ग क्यों बनाए? जब सीमाओं का विस्तार हो रहा था, अपने पूरे के पूरे साम्राज्य का विस्तार होना था, तो इंपॉर्टेंट स्टेशंस तो बनाने पड़ेंगे। इसी वजह से इन स्टेशंस के तौर पे हम दुर्गों को देखते हैं। इनकी पत्नी थी जिनका नाम था उमादे, और उमादे जो है वो फेमस है इतिहास में रूठी रानी की वजह से। अब उमादे और रूठी रानी की क्या कहानी है तो वो भी सुन लो भैया। भाई उमादे के पिताजी थे जिनका नाम था लुणकरण सर, जैसलमेर के राजा थे। जैसलमेर के राजा लुणकरण सर ने जो है वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट एक साजिश रची कि भाई जो है मालदेव को मार दिया जाए। अब मालदेव तक ये बात पहुंच जाती है और इसी वजह से उमादेव और मालदेव के संबंध जो है वो खराब हो जाते हैं। अब महिलाओं का काम तो वैसे नहीं होता, पर सॉरी टू से, पर महिलाएं जो है वो नाराज़ हो जाती है। इस वजह से हम देखते हैं कि उमादेव चली जाती है कहाँ पर, अजमेर के तारागढ़ दुर्ग में रहने लग जाती है और उन्हें इतिहास में रूठी रानी के नाम से भी जाना जाता है। तो रूठी रानी कौन है? तो भाई उमादे है। किनकी रानी थी? तो राव मालदेव की पत्नी थी भाई उमादे, जैसलमेर के लुणकरण की पुत्री थी। लुणकरण जो है वो मालदेव को मारने का प्रोग्राम बनाते हैं, ये पता लग जाता है मालदेव को, इस वजह से इनके संबंध खराब हो जाते हैं। तो रूठी रानी उमादे। मारवाड़ की चित्र शैली की अगर हम बात करें कि इसके स्वतंत्र प्रभाव में किसके दौरान आती है, तो अपने को देखना है राव मालदेव के। और पंद्रह सौ सत्ताईस के खानवा युद्ध में मारवाड़ की सेना का नेतृत्व कौन कर रहे थे? तो भैया राव मालदेव कर रहे थे। इनका जो मृत्यु होती है वो होती है भैया जैतारण के अंदर। कब? तो भैया सात नवंबर पंद्रह सौ बासठ के अंदर इनकी मृत्यु हो जाती है।
क्लियर हो गई बात? तो ये सारी की सारी कहानी थी भैया राव मालदेव की। राव मालदेव के बाद अपन चलते हैं और बात कर लेते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राजा की तरफ, जो कि है राव चंद्रसेन। मालदेव के जितने भी पुत्र थे, जो ज्येष्ठ पुत्र थे, उनको नकारते जो हुए है हम देखते हैं कि राव चंद्रसेन को राजा बना दिया जाता है। राव चंद्रसेन को राजा बना दिया तो उनके जो भाई थे उनको इससे समस्या होना जो है वो स्वाभाविक था, और उनके भाइयों को समस्या होती है, उनके भाई चले जाते हैं अकबर के पास। और ये उत्तराधिकारी की समस्या के दौरान हमें देखने को मिलता है कि अब जो मारवाड़ है उसके ऊपर अधिकार किसका हो जाएगा, मुगलों का। तो इसी कहानी के साथ अपन चलते हैं और बात करते हैं मारवाड़ के प्रताप की, या प्रताप के अग्रगामी की हम बात करें ऐसे व्यक्ति की जिसने मुगलों के साथ जो है वो पूर्णतः लड़ाई करी, पर स्वाधीनता की जो अपनी आदत थी वो नहीं छोड़ी। तो अपन बात कर रहे हैं भैया राव चंद्रसेन की। राव चंद्रसेन का राज्यकाल देख लेते हैं। राव चंद्रसेन का राज्यकाल पंद्रह सौ बासठ से लेकर पंद्रह सौ इक्यासी तक। राव मालदेव का उत्तर उत्तराधिकारी के तौर पर चुना जाता है किसको, चंद्रसेन को, जो कि उनके तीसरे पुत्र थे। अब तीसरे पुत्र थे तो चंद्रसेन को अपने दो बड़े भाइयों के साथ संघर्ष करना पड़ रहा था। कौन थे उनके बड़े भाई? एक थे राम और दूसरे थे उदय सिंह। उनके सामने या उनका विरोध जो है वो देखना पड़ रहा था। विरोध जब है, घर की बात तो घर तक ठीक थी, विरोध और ज्यादा खतरनाक हो जाता है जब राम जो है वो चले जाते हैं सम्राट अकबर के पास। क्या भाई पॉइंट, पंद्रह सौ चौंसठ के अंदर राम जो है वो सहायता लेने अकबर की शरण में चले जाते हैं और अकबर जो है पंद्रह सौ चौंसठ के अंदर हुसैन कुली खान को जोधपुर पर आक्रमण का अधिकार करने भेज देते हैं। अब भाई राव चंद्रसेन जो है उनकी समस्या और ज़्यादा बढ़ जाती है और राव चंद्रसेन जो है वो मुगलों के खिलाफ जो है पूरी तरीके से बगावत कर देते हैं। और बगावत के दौरान यहाँ पर क्या क्वेश्चन आता है उसके बाद देख लो कि राव चंद्रसेन जो है उनकी शुरुआत जोधपुर से तो उनकी निकासी हो गई, जोधपुर से तो हट गए, वो कहाँ से कहाँ गए इनके ऊपर एक क्वेश्चन आ जाता था। क्या भाई जोधपुर छोड़ने के बाद वो भद्रजून की पहाड़ियों में गए, वहां से वो सिवाना गए, सिवाना से पिपलौद और पिपलौद से जो है वो कणूजा गए। कणूजा के बाद हम देखते हैं कि किस तरीके से कणूजा के बाद वो बांसवाड़ा डूंगरपुर की तरफ जाते हैं, पर वहां पर लूट खसोट की एक्टिविटीज की वजह से अब लोगों का समर्थन भी जो है उन्हें पूरी तरीके से खत्म होने को मिलता है। लेकिन राव चंद्रसेन के समय हमें एक और इंपॉर्टेंट घटना देखने को मिलती है और वो था पंद्रह सौ सत्तर का नागौर दरबार। पंद्रह सौ सत्तर का नागौर दरबार जो हमें देखने को मिलता है। राव चंद्रसेन नागौर पहुंचते हैं और उनको लगता है कि भैया अकबर के साथ बढ़िया मुलाकात करेंगे, हमारी समस्याएं जो है उनकी समस्या का समाधान मिलेगा। लेकिन वो देखते हैं कि उनकी जगह उनके जो दो भाइयों हैं उनको पूरी तरीके से इंपॉर्टेंस ज़्यादा मिल रही थी। भाई स्वाभिमान की बात थी, स्वाभिमान के लिए वो बोलते हैं कि भाई अकबर तो अपने साइड में रहे, मैं तो जो है अपनी पूरी तरीके से जोधपुर की स्वाधीनता को कयामत तक जो है साथ रखूंगा। इसी वजह से हमें देखने को मिलता है कि पंद्रह सौ सत्तर में नागौर दरबार में मुगलों की अधीनता जो है वो स्वीकार नहीं करते हैं और इसी वजह से ऐसा कहा जाता है कि मुगलों की अधीनता स्वीकार न करने वाले मारवाड़ के अंतिम राजा कौन है, तो भैया राव चंद्रसेन है। राव चंद्रसेन है।
क्लियर हो गई यहां तक बात? आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि राव चंद्रसेन की उपाधियां कौन कौन सी। इस पॉइंट की तरफ देखते हैं कि इन्हें एक तो कहा जाता है मारवाड़ का प्रताप। क्यों कहा जाता है? क्योंकि विश्वेश्वरनाथ रेव ने प्रताप और साथ साथ में प्रताप और साथ साथ में राव चंद्रसेन की जो है वो तुलना करी है। राव चंद्रसेन और प्रताप की जो है वो तुलना करी है। भाई क्यों तुलना करी? भाई दो कॉमन लोगों के अंदर क्यों जो है वो तुलना करी? इस वजह से की कि भाई जिस तरीके से मेवाड़ के महाराणा प्रताप ने मुगलों के साथ जो है वो लड़ाई करी, उनका विरोध किया, उनके साथ संघर्ष किया, उसी तरीके से मारवाड़ के चंद्रसेन ने जो है उन्होंने भी मुगलों की स्वाधीनता को स्वीकार नहीं किया था। इस वजह से दोनों अपनी मातृभूमि के लिए लड़े, इस वजह से इनका जो है वो एक तरीके से तुलना की गई। किसने करी? तो विश्वेश्वरनाथ रेऊ ने की। और इन्हें क्या कहा जाता है? महाराणा प्रताप का अग्रगामी या फिर पथ प्रदर्शक, और राजस्थान का भूला बिसरा राजा भी इनको कहा जाता है। राजस्थान का भूला बिसरा राजा किसे कहा जाता है? तो अपने राव चंद्रसेन को जो है वो कहा जाता है। क्लियर हो गई यहां तक बात? आगे बढ़ते हैं और एक इंपॉर्टेंट घटना की तरफ चलते हैं कि चंद्रसेन ने सिवाना दुर्ग जो कि बाड़मेर में है को केंद्र बनाकर जो है वो मुगलों के साथ विरोध किया। और चंद्रसेन के साथ में अगर हम बात करें कि एकमात्र ऐसे राजा थे, यानी हम बात करें अकबर ने बीकानेर के राय सिंह को पंद्रह सौ बहत्तर में चंद्रसेन के विरुद्ध जो है वो भेजा। मुगलों का विरोध हेतु धन की आवश्यकता पड़ते ही ये देखते हैं कि सोजत का दुर्ग जैसलमेर के हर राय के पास गिरवी रख देते। तो आप इस बात को ध्यान से समझो, किसी राजा के लिए अपने दुर्ग से ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं हो सकता, पर अपनी स्वाधीनता के लिए, मातृभूमि के लिए सोजत का जो दुर्ग है वो हर राय जो कि जैसलमेर के राजा थे उनके पास जो है वो गिरवी रख देते हैं। मारवाड़ के ऐसे पहले राजा थे जो छापामार युद्ध और साथ साथ में गुरिल्ला युद्ध पद्धति का प्रयोग किया करते। मेवाड़ में गुरिल्ला युद्ध पद्धति का, या हम करें मेवाड़ में गुरिल्ला युद्ध पद्धति का इस्तेमाल करने वाले कौन से राजा थे? तो अपने याद कर लो महाराणा प्रताप। किस तरीके से उन्होंने मुगलों के छक्के छुड़ा दिए थे हल्दी घाटी के युद्ध में। इनकी मृत्यु हो जाती है बैर साल में ग्यारह जनवरी पंद्रह सौ इक्यासी को, और सचियाप में इनकी छतरी जो है वो बनी हुई है। राव चंद्रसेन से रिलेटेड सारे फैक्ट्स। बेस्ट क्वेश्चन कहाँ आएगा? एक तो ये कहां से कहां गए वहां जाएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि मारवाड़ का प्रताप कौन है, मारवाड़ का अग्रगामी कौन है, और ये तुलना किसने करी है? तो अपने सारे के सारे फैक्ट याद करते हुए राव चंद्रसेन से रिलेटेड सारे फैक्ट्स अपने को याद करने हैं। और आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राजा की तरफ जो कि है मोटा राजा उदय सिंह। अब ये मोटा राजा उदय सिंह कहां से आ गए? अपन ने देखा था कि मालदेव के तीन पुत्र राम, उदय सिंह और साथ साथ में तीसरे मारवाड़ के प्रताप राव चंद्रसेन।
राव चंद्रसेन, राव चंद्रसेन। तो अपन देख लेते हैं कि मोटा राजा उदय सिंह, ये वाले पुत्र की अपने बात हो रही है, मोटा राजा उदय सिंह। क्या होता है कि भाई अगर जब डेथ हो जाती है राव चंद्रसेन की, तब से लेकर दो साल तक जो है वो जोधपुर को पंद्रह सौ इक्यासी से पंद्रह सौ तिरासी तक मारवाड़ को खालसा भूमि जो है वो घोषित कर दिया जाता है। अब खालसा भूमि घोषित हो गई। खालसा भूमि क्या होती है उस फैक्ट को देखो। खालसा भूमि एक ऐसी भूमि होती है जिसके ऊपर अब डायरेक्ट यूनियन का अधिकार हो। एग्जाम्पल के तौर पे यूनियन टेरिटरी, कि भाई जब राजा जो है उसको हटा दिया तो अब मुगल जो है वो डायरेक्टली जोधपुर के ऊपर शासन करेंगे, उसको खालसा भूमि कहते थे। एग्जाम्पल के तौर पे यूनियन टेरिटरी, यूनियन जो है वो डायरेक्टली रूल कर रहा है जिस टेरिटरी के ऊपर, खालसा भूमि। मोटा राजा की उपाधि इनको कौन देते हैं? अकबर देते हैं। और ये मारवाड़ के पहले ऐसे राजा थे जो मुगलों के साथ वैवाहिक संबंध जो हैं उनको स्वीकार करते हैं, वैवाहिक संबंध जो है स्थापित करते हैं। मारवाड़ के ऐसे पहले राजा थे जो मुगलों के साथ वैवाहिक संबंध जो है वो बनाकर अधीनता स्वीकार करते हैं। इनकी पुत्र थी, पुत्री थी जिसका नाम था मानीबाई, मानबाई, जगत गोसाई या कई जगह पर जोधाबाई भी लिखा हुआ है, जिनका विवाह होता है किससे? तो भैया जहांगीर से। और इन दोनों के पुत्र होते हैं कौन? शाहजहां, जिसे खुर्रम भी कहा जाता है। और इस विवाह के दौरान हम देखते हैं कि उदय सिंह को एक हजार का मनसबदार बनाया जाता है, एक हजार का मनसबदार बनाया जाता है। अब हम देख रहे हैं कि किस तरीके से मारवाड़ के ऊपर मुगलों का प्रभाव देखने को मिल रहा है। जब मुगलों का राजनीतिक तौर पे प्रभाव बढ़ रहा है तो आर्ट एंड कल्चर तौर पे भी हम देखेंगे कि मारवाड़ की चित्रशैली में मुगलों का प्रभाव पड़ा था। हमने चित्रशैली के दौरान देखा था, तो अपने फैक्ट याद रख लेना बढ़िया सा। क्या कि भाई अगर पूछ लिया जाए मारवाड़ चित्रशैली में, चित्रकला की शैली में मुगलों का सर्वाधिक प्रभाव किस राजा के दौरान हुआ, तो अपने याद कर लेना मोटा राजा उदय सिंह के दौरान हमें ज्यादा देखने को मिलता है। क्लियर हो गई बात? आगे चलते हैं नेक्स्ट राजा की तरफ, जो कि है आपके सूर सिंह। सूर सिंह के बारे में सिर्फ एक फैक्ट याद रखना है कि अकबर ने जो है इनको सवाई राजा की उपाधि दी। दूसरे राजा हैं गज सिंह, तो गज सिंह को उपाधि मिलती है किसकी? दल थम्बन की। देता कौन है? जहांगीर को। और हमें देखने को मिलता है कि गज सिंह जो है अपने पुत्र अमर सिंह राठौड़ को राजा ना बनाकर राजा घोषित कर देते हैं किसको? जसवंत सिंह को। जसवंत सिंह को जो है वो राजा घोषित कर देते हैं। और गज सिंह के मरने के बाद ग्यारह साल की अल्पायु में जसवंत सिंह जो है वो राजा बन जाते हैं। तो अब भाई कहानी देख लेते हैं अपन जसवंत सिंह की। सबसे पहले जसवंत सिंह का राज्यकाल देख लेते हैं कि भाई जसवंत सिंह का राज्यकाल कब से कब तक है। अपने याद कर लेते हैं सोलह सौ अड़तीस से सोलह सौ अठहत्तर तक। ग्यारह साल की अल्पायु में जो है वो जसवंत सिंह को राजा बना दिया जाता है। शाहजहां ने इनको महाराजा की उपाधि दी। और भाई क्योंकि छोटे थे इसी वजह से शाहजहां ने असोपा के ठाकुर राज सिंह कुंपावत को जो है वो एक हजार जात और चार सौ सवार का मनसब देकर जो है वो मंत्री नियुक्त कर दिया गया।
अब भाई जसवंत सिंह के बारे में बात कर रहे हैं तो अपने को याद रखना है ये उसी समय का दौर था जब शाहजहां के बाद उत्तराधिकारी युद्ध में दारा शिकोह और साथ साथ में औरंगजेब जो है वो लड़ रहे थे। तो जसवंत सिंह शुरुआत में तो दारा शिकोह के साथ में था, पर बाद में जब कोई और ऑप्शन नहीं बचता तो औरंगजेब के साथ हो जाते। तो इस उत्तराधिकारी युद्ध के कॉन्सेप्ट को जसवंत सिंह की नज़र से देख लेते। उत्तराधिकारी युद्ध के दौरान हम देखें सोलह सौ सत्तावन अड़सठ ईस्वी में औरंगजेब औरंगजेब के खिलाफ जो है धर्मत के युद्ध में उन्होंने दारा का साथ दिया। लेकिन हम बाद में देखते हैं कासिम खान के विश्वासघात के कारण दारा की पराजय हुई और जसवंत सिंह जो थे उनको जोधपुर वापस आना हुआ। जोधपुर वो वापस लौटे, लेकिन जोधपुर के दरवाजे जसवंत सिंह के लिए बंद हो गए थे। क्यों हो गए थे? क्योंकि उदयपुरी रानी के आदेश से जोधपुर के दरवाजे बंद हो गए थे, मेहरानगढ़ दुर्ग के दरवाजे बंद हो गए थे और उन्होंने कहा कि भाई राजपूत या तो जीतता है या फिर वो लड़ता है। जैसे तैसे उनको मनाया और आगे की घटना क्या हुई, तो ये तो आगे तक पॉइंट बात लेते हैं। एक अपने जसवंत सिंह जो है अपने को ध्यान रखना है कि इनका काबुल का गवर्नर इनको बनाया जाता है, काबुल का गवर्नर इनको बना के भेज दिया जाता है। पहले तो औरंगजेब और साथ साथ में जसवंत सिंह के संबंध पूरी तरीके से खराब थे अविश्वास के कारण, लेकिन हम देखते हैं कि जयपुर के राजा जय सिंह की मध्यस्थता के कारण अब जो है उनके रिश्ते थोड़े ठीक ठाक होने लग जाते हैं और औरंगजेब उनको गवर्नर बना के भेज देता है कहाँ का, काबुल का। हम देखते हैं एंड में सोलह सौ अठहत्तर में जमरूद में रहने के आदेश दिए गए थे औरंगजेब के द्वारा और सोलह सौ अठहत्तर के अंदर जमरूद में जसवंत सिंह की जो है वो मौत हो जाती है। औरंगजेब उनकी मौत पे कहता है कि आज कुफ्र यानी धर्म विरोध का दरवाजा जो है वो पूरी तरीके से टूट गया। तो आप औरंगजेब और जसवंत सिंह के रिश्तों को इस इंपॉर्टेंट कोर्ट की नज़र से बड़ी आसान भाषा में समझ सकते होंगे। तो जसवंत सिंह से रिलेटेड और कौन कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखना है कि एक तो इनकी जो रचना है कौन कौन सी, भाषा भूषण, आनंद विलास और साथ साथ में गीता महात्म्यम, वो बड़ी फेमस है। इनके दरबारी कवि थे कौन, मुहणोत नैन्सी। मुहणोत नैन्सी का नाम आपको बड़ा इंपॉर्टेंट तौर पर याद रखना है क्योंकि एक तो इन्हें कहा जाता है मारवाड़ का अबुल फजल, अबुल फजल और इनकी तुलना की जाती है, क्यों? क्योंकि जिस तरीके से अबुल फजल स्वामी भक्त था उसी तरीके से हमें देखने को मिलता है मुहणोत नैन्सी भी स्वामी भक्त थे और उनके और अकबर के बीच में भी अविश्वास किस तरह वजह से समस्या हो गई थी, इसी वजह से हमें देखने को मिलता है कि भाई मुहणोत नैन्सी और जसवंत सिंह के बीच में भी अविश्वास को लेकर बड़ी समस्या हो गई थी। तो मुहणोत नैन्सी की दो इंपॉर्टेंट किताबें अपने को याद रखनी, एक तो मारवाड़ रा परगनारी विगत और नैण सीरी ख्यात, इन दो इंपॉर्टेंट किताबों को अपने को याद रखना। मुंशी देवी प्रसाद ने राजपुताना का अबुल फजल कहा है किसको, तो भैया मुहणोत नैन्सी को। और राजस्थान में इतिहास को क्रमबद्ध लिखने का सर्वप्रथम श्रेय किसको जाता है, नैन्सी को। लेकिन अगर हम बात करें कि राजस्थान के इतिहास के जनक कौन है, तो भैया नाम याद कर लो, कर्नल जेम्स टॉड का। राजस्थान के संपूर्ण इतिहास को क्रमबद्ध लिखने का श्रेय जाता है कर्नल जेम्स टॉड, फिर घोड़े वाले बाबा को कहा जाता है। और इसी वजह से हम कहते हैं कि ये राजस्थान के इतिहास के पितामह है, राजस्थान के इतिहास के जनक है, राजस्थान के इतिहास के पितामह है।
अगर हम बात करें कि मारवाड़ की जो चित्र शैली थी उसका स्वर्णिम काल कौन सा था, तो भैया जसवंत सिंह का काल ही उनका स्वर्णिम काल था, या हम कह सकते हैं जसवंत सिंह के काल के दौरान मारवाड़ की चित्र शैली का स्वर्णिम काल भी कहा जा सकता है। क्लियर हो गई बात। जसवंत सिंह की मौत के बाद 1678 में औरंगजेब जो है जोधपुर की भूमि को खालसा भूमि घोषित कर देता है। जसवंत सिंह की जसवंत सिंह की मृत्यु के बाद औरंगजेब जो है 1678 में जोधपुर या मारवाड़ की भूमि को खालसा भूमि जो है वो घोषित कर देता है। और अब वापस से समस्या उठ जाती है जो पहले हुई थी कि भाई अब राजा कौन बनेगा। और राजा बनाने के दौरान मारवाड़ के स्वामी भक्त या हम बात करें दुर्गादास राठौड़ की एंट्री होती है। तो सबसे पहले दुर्गादास राठौड़ के बारे में एक फैक्ट अपने को याद रखना है। आसकरण के पुत्र दुर्गादास राठौड़ को मारवाड़ का उद्धारक भी कहा जाता है। अजीत सिंह को गद्दी पे बैठाने का श्रेय किसको जाता है, तो दुर्गादास राठौड़ को मारवाड़ का उद्धारक कहा जाता है। और कर्नल जेम्स टॉड ने इन्हें राठौड़ों का यूलिसेस भी कहा है। कर्नल जेम्स टॉड ने इन्हें राठौड़ों का यूलिसेस भी कहा है। तो अपन बात कर लेते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट राजा महाराजा अजीत सिंह की। अजीत सिंह से रिलेटेड फैक्ट्स के साथ स्टार्ट करते हैं। इनका राज्यकाल तो 1707 से लेकर 1724 तक का इनका राज्यकाल। 1679 में ये लाहौर में इनका जन्म होता है। औरंगजेब ने अजीत सिंह और साथ साथ में उसकी माता को दिल्ली के किले में कैद कर रखा था और कैद से छुड़ाने आते हैं मारवाड़ के उद्धारक कौन, तो भाई अपने दुर्गादास राठौड़। दुर्गादास राठौड़ ने जो है वो मुकुंद दास खींची की सहायता से अजीत सिंह को दिल्ली के किले से निकालकर कालिंदी के कालिंदी सिरोही में जयदेव ब्राह्मण के घर रखा। और साथ साथ में हम देखते हैं कि मेवाड़ के राजा राज सिंह की सहायता प्राप्त करी उनको वापस लाने के अंदर। तो दुर्गादास राठौड़ के बारे में चार पांच इंपॉर्टेंट फैक्ट्स कि पिता का नाम आसकरण और इन्हें मारवाड़ का उद्धारक भी कहा जाता है। अजीत सिंह को गद्दी पे इन्होंने बिठाया, किसकी मदद से बिठाया तो अपन याद कर लें सहायता किसकी ली, महाराजा राज सिंह की, मेवाड़ के महाराणा राज सिंह की ली। अब क्लियर है बात। अब आप जब मेवाड़ पढ़ रहे थे तब आपने पन्ना धाय का नाम सुना था। उसी तरीके से जिस तरीके से पन्ना धाय ने अपने बेटे की शहादत दी मेवाड़ के महाराजा उदय सिंह को बचाने के लिए, उसी तरीके से गोरा धाय ने भी मारवाड़ के राजा अजीत सिंह को बचाने के लिए अपने बेटे की शहादत दी। और इसी वजह से मारवाड़ की पन्ना धाय किसे कहा जाता है, तो भाई गोरा धाय को कहा जाता है। मारवाड़ की पन्ना धाय किसे कहा जाता है, तो भैया गोरा धाय को कहा जाता है। और हम देखते हैं कि जो मारवाड़ का नेशनल सॉन्ग है, मारवाड़ का जो राष्ट्रगीत है, राष्ट्रगीत है धूसा, उसमें भी है पूरी तरीके से गोरा धाय को शामिल दिया गया है। गोरा धाय को पूर्णतः रिस्पेक्ट दी गई है मारवाड़ के राष्ट्रगीत के अंदर। और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, इन्हीं के दौरान हम बात करें अजीत सिंह के दौरान ही हमें देबारी समझौता देखने को मिलता है। और साथ साथ में देबारी समझौता कब हुआ था, तो 1700 ईस्वी में, 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु के बाद।
अगर हम बात करें अजीत सिंह के कोई दरबारी कवि तो अपने याद रखना है जगजीवन भट्ट, जो कि इंपॉर्टेंट रचना करते हैं अजीतोदय, अजीतोदय। तो ये अपने सारे के सारे फैक्ट्स थे आपके अजीत सिंह से रिलेटेड। और दो तीन इंपॉर्टेंट राजाओं की बात करते हैं। अभय सिंह, अभय सिंह के दौरान हमें खेजड़ली ग्राम के अंदर अमृता देवी बिश्नोई का चिपको आंदोलन या खेजड़ली आंदोलन जो है वो देखा जाता है। और अमृता देवी बिश्नोई का नाम जो है वो लिया जाता है राजस्थान के ऐसे आंदोलन से रिलेटेड जिसमें कोई ऐसे व्यक्ति, या हम बात करें बिश्नोई संप्रदाय से रिलेटेड व्यक्तियों ने अपनी जान न्यौछावर कर दी पेड़ों के लिए। तो ये खेजड़ली आंदोलन था 1730 अभय सिंह के दौरान। विजय सिंह के अलावा हम देखें नेक्स्ट रूलर, तो विजय सिंह के दौरान हमें विजयशाही सिक्के देखने को मिलते हैं, जो चांदी के सिक्के प्रिविलेंट थे, विजयशाही सिक्के। नेक्स्ट अपने राजा आ जाते हैं मानसिंह। मानसिंह से रिलेटेड सारे के सारे फैक्ट्स की चर्चा करते रहते हैं। मानसिंह राजा बनते हैं किसकी वजह से? तो बनते हैं भैया नाथ संप्रदाय के गुरु आयसनाथ के आशीर्वाद से मानसिंह जोधपुर के राजा बनते हैं और स्थापना करवाते हैं मान मंदिर या महामंदिर की। कहां पर स्थित है? तो भैया जोधपुर में। क्यों इंपॉर्टेंट है बात? क्योंकि ये जो मान मंदिर है ये नाथ संप्रदाय का, नाथ पंथ का बड़ा इंपॉर्टेंट मंदिर है। नाथ संप्रदाय का प्रमुख पीठ कौन सी है? तो भाई जोधपुर है। आप जब मे, मे, आप जब मेहरानगढ़ दुर्ग पढ़ रहे थे तो उसमें आपने मान प्रकाश पुस्तकालय देखा था, तो भाई वो जो मान प्रकाश पुस्तकालय था वो इन्हीं ने ही बनाया था। इस फैक्ट को याद कर लेते हैं। मेहरानगढ़ दुर्ग में मान प्रकाश पुस्तकालय की स्थापना करी। मान सिंह के अगर हम बात करें दरबारी कवि की, तो नाम याद रखना है क्या? बांकीदास। बांकीदास जो है इनके दरबारी कवि थे जिन्होंने लिखी बांकीदास की ख्यात। और मान सिंह के दौरान ही एक इंपॉर्टेंट युद्ध होता है, इतना एंड में जाके भी युद्ध होता है, जिसे युद्ध को कहते हैं गिंगोली का युद्ध। किस किस के बीच में होता है? मारवाड़ के और जयपुर के बीच में होता है। क्यों होता है? कृष्ण कुमारी विवाद के कारण। मेवाड़ की राजकुमारी कृष्ण कुमारी की वजह से ये जो कृष्ण कुमारी विवाद था उसके कारण 1807 में गिंगोली का युद्ध होता है। किसके भैया? जयपुर और साथ साथ में मारवाड़ के बीच में, मारवाड़ के बीच में। और अगर हम बात करें कि जो अंग्रेजों से के साथ 1818 की सहायक संधि हुई थी, उस दौरान जोधपुर के राजा कौन थे? तो महाराजा मानसिंह थे। 1818 में अंग्रेजों के साथ सहायक संधि जो हुई थी उसके दौरान कौन थे राजा? तो मानसिंह का नाम अपने याद रखना है। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय शासक कौन थे? तो तखत सिंह थे। जसवंत सिंह द्वितीय, इनका नाम याद रखना है एक बड़े इंपॉर्टेंट संत की मौत से रिलेटेड। क्या? वैश्या नन्नी बाई भक्तन या फिर नन्नी भाई ने दयानंद सरस्वती को विष देकर जो है वो मार दिया था। दयानंद सरस्वती के बड़े इंपॉर्टेंट अनुयायी थे कौन? जसवंत सिंह द्वितीय। नेक्स्ट राजा की तरफ चलते हैं। ऐसे राजा जो 1947 के समय जो है जोधपुर की गद्दी पर आसीन थे, तो वे अपन बात कर रहे हैं हनुमंत सिंह की। हनुमंत सिंह राजस्थान के एकीकरण के समय जोधपुर के शासक कौन थे? तो हनुमंत सिंह थे। इसके अलावा इनके पुत्र गज सिंह का भी अपने को नाम याद रखना है कि उन्नीस में अकाल पड़ने के कारण रुणेचा की पैदल इन्होंने यात्रा करी और गज सिंह द्वितीय को पानी बचाओ आंदोलन इन्होंने चलाया और इसी वजह से इनको मारवाड़ का भागीरथ भी कहा जाता है। गज सिंह को मारवाड़ का भागीरथ कहा जाता है। हनुमान सिंह के पुत्र गज सिंह का अपने नाम याद रखना है। क्लियर हो गई यहाँ तक सारी की सारी बातें अपने फैक्ट्स के साथ। अब अब क्या करना है, तो अब भाई ये जितना भी पूरा का पूरा राजवंश है उसको रिवाइज करने के लिए बिल्कुल छोटे छोटे फैक्ट्स में एक एक माइंड मैप बनाने। कैसे कि भाई आपने छोटा सा हनुमान सिंह का नाम यहाँ पे याद रखा, क्या इंपॉर्टेंट भाई, एकीकरण के इंपॉर्टेंट राजा थे और कई बार कहा जाता है कि मोहम्मद अली जिन्ना से भी ये मिले थे, मोहम्मद अली जिन्ना से भी मिले थे। दो फैक्ट लिख दिए एग्जाम्पल के तौर पर। जसवंत सिंह सेकंड देख रहे हो, तो जितने भी फैक्ट्स है अपने को सूर्य की किरणों की तरफ बार बार याद रखने। फायदा क्या होता है? फायदा ये होता है कि अपन जब याद करते हैं तो अपने को पिक्टोग्राफिक मेमोरी ज़्यादा आसानी से याद रहती है। पिक्टोग्राफिक मेमोरी का सबसे आसान तरीका है माइंड मैप बनाओ और मज़े से तैयारी करो। आशा करता हूं आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। मिशन ज्ञान के इस परिवार के साथ बने रहें और हमें इसी तरीके से प्यार देते रहिए। Thank you.